नमस्कार, Nirman IAS में आपका स्वागत है। आज हम जल संकट की आहट के विषय पर चर्चा करेंगे। इसके कुछ इनपुट हमने राज्यसभा टीवी द हिंदू से लिए हैं, साथ ही Nirman IAS के भी कुछ इनपुट इसमें शामिल हैं। इस विषय को आप पेपर थर्ड और निबंध से जोड़कर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पानी किसी एक शहर या किसी एक समुदाय की ज़रूरत नहीं है। जीवन के लिए पानी सबको चाहिए। शायद इसलिए रहीम ने कहा था, बिन पानी सब सून। हालांकि पृथ्वी का दो तिहाई से अधिक हिस्सा पानी से ढका हुआ है, लेकिन उस हिस्से में पीने योग्य पानी की मात्रा बहुत कम है। मनुष्य ने भले ही पानी का रासायनिक फॉर्मूला खोज लिया हो, लेकिन अभी भी कृत्रिम तरीके से पेयजल का निर्माण संभव नहीं हो सका। इसलिए मनुष्य शुद्ध पानी के लिए प्रकृति पर निर्भर है। ऐसे में ज़रूरत तो यह थी कि उपलब्ध संसाधनों के यथोचित प्रबंधन के प्रति जागरूकता बढ़ाने के व्यापक प्रयास किए जाते, लेकिन हमने जल स्रोतों को उनके हाल पर छोड़ दिया। इसका परिणाम यह हुआ कि साल दर साल जल संकट गंभीर होता चला गया। पृथ्वी का लगभग इकहत्तर प्रतिशत सतह जल से आच्छादित है, जो अधिकतर महासागरों और अन्य बड़े जल निकायों का हिस्सा होता है। खारे जल के महासागरों में पृथ्वी का कुल संतानवे प्रतिशत, हिमनदों और ध्रुवीय बर्फ चोटियों में दो दशमलव चार प्रतिशत और अन्य स्रोतों जैसे नदियों, झीलों और तालाबों में शून्य दशमलव छः प्रतिशत जल पाया जाता है। पृथ्वी पर बर्फीली चोटियों, हिमनद, झीलों का जल कई बार धरती पर जीवन के लिए साफ जल उपलब्ध कराता है। भारत में विश्व की 18 प्रतिशत से अधिक आबादी है, जबकि विश्व का केवल 4 प्रतिशत नवीकरणीय जल संसाधन और विश्व के भूक्षेत्र का दो दशमलव चार प्रतिशत भूक्षेत्र उपलब्ध है। आइए देखते हैं इस संबंध में विश्व जल दिवस क्या है। संयुक्त राष्ट्र की पर्यावरण और विकास एजेंसी द्वारा हर साल 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। वर्ष 2019 के लिए इस दिवस की थीम किसी को पीछे नहीं छोड़ना, लिविंग नो वन बिहाइंड है। जल क्या है देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षित जल की परिभाषा के अनुसार सुरक्षित जल वह है जो संदूषण से मुक्त हो, परिसर में सुलभ हो और ज़रूरत पड़ने पर उपलब्ध हो। जल मानव अस्तित्व, स्वस्थ पारिस्थितिक तंत्र, सामाजिक आर्थिक विकास और खाद्य और ऊर्जा उत्पादन के लिए भी महत्वपूर्ण है। हालांकि दुनिया का लगभग सत्तर प्रतिशत हिस्सा पानी से ढका है, लेकिन इसमें से केवल दो दशमलव पाँच प्रतिशत जल ही ताज़ा है। झीलों व नदियों में एक प्रतिशत से भी कम मीठा जल सुलभ है। शेष ताजे जल के लिए एक तिहाई की भूमिगत जल से आपूर्ति होती है, यानी यह अच्छी तरह से संचित है, जबकि अन्य दो तिहाई सुदूर बर्फ से ढका हुआ या ग्लेशियरों से आबद्ध है।
11 अप्रैल 2019 को समाप्त सप्ताह के दौरान देश के इक्यानवे प्रमुख जलाशयों में छियालीस दशमलव पाँच एक तीन बी सी एम जल संग्रह हुआ। इन इक्यावन जलाशयों की कुल संग्रहण क्षमता एक सौ इकसठ दशमलव नौ नौ तीन बी सी एम है, जो समग्र रूप से देश की अनुमानित कुल जल संग्रहण क्षमता दो सौ सत्तावन दशमलव आठ एक दो बी सी एम का लगभग तिरसठ प्रतिशत है। इन इक्यावन जलाशयों में सैंतीस जलाशय ऐसे हैं जो 60 मेगावाट से अधिक की स्थापित क्षमता के साथ पनबिजली लाभ देते हैं। आइए देखते हैं क्षेत्रवार संग्रहण स्थिति क्या है। उत्तरी क्षेत्र की यदि हम बात करें तो उत्तरी क्षेत्र में हिमाचल प्रदेश, पंजाब और राजस्थान आते हैं। इस क्षेत्र में अट्ठारह दशमलव शून्य एक बी सी एम की कुल संग्रहण क्षमता वाले छह जलाशय हैं जो केंद्रीय जल आयोग की निगरानी में हैं। इन जलाशयों में कुल उपलब्ध संग्रहण आठ दशमलव सात पाँच बी सी एम है, जो इन जलाशयों की कुल संग्रहण क्षमता का उनचास प्रतिशत है। पिछले वर्ष की इसी अवधि में इन जलाशयों की संग्रहण स्थिति बीस प्रतिशत थी। पिछले दस वर्षों की औसत संग्रहण इसी अवधि में इन जलाशयों की कुल संग्रहण क्षमता का छब्बीस प्रतिशत थी। इस तरह पिछले वर्ष की अवधि की तुलना में चालू वर्ष में संग्रहण बेहतर है और यह पिछले दस वर्षों की इसी अवधि के दौरान रहे औसत संग्रहण से भी बेहतर है। आइए देखते हैं पूर्वी क्षेत्रों में जलाशय की स्थिति क्या है। पूर्वी क्षेत्रों में झारखंड, ओडिशा, पश्चिम बंगाल और त्रिपुरा आते हैं। इस क्षेत्र में अट्ठारह दशमलव आठ तीन बी सी एम की कुल संग्रहण क्षमता वाले पंद्रह जलाशय हैं जो सी डब्ल्यू सी की निगरानी में हैं। इन जलाशयों की कुल उपलब्ध संग्रहण छह दशमलव पाँच चार बी सी एम है, जो इन जलाशयों की कुल संग्रहण क्षमता का इक्कीस प्रतिशत है। पिछले वर्ष की इसी अवधि में इन जलाशयों की संग्रहण स्थिति अट्ठाईस प्रतिशत थी। पिछले दस वर्षों की औसत संग्रहण इसी अवधि में इन जलाशयों की कुल संग्रहण क्षमता का इकतीस प्रतिशत थी। इस तरह पिछले वर्ष की इसी अवधि की तुलना में चालू वर्ष में संग्रहण कम है और यह पिछले दस वर्षों की इसी अवधि के दौरान औसत संग्रहण से भी कम है। आइए देखते हैं मध्य क्षेत्र की स्थिति क्या रही। मध्य क्षेत्र में उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश तथा छत्तीसगढ़ आते हैं। इस क्षेत्र में बयालीस दशमलव तीन शून्य बी सी एम की कुल संग्रहण क्षमता वाले बारह जलाशय हैं जो सी डब्ल्यू सी की निगरानी में हैं। इन जलाशयों में कुल उपलब्ध संग्रहण तेरह दशमलव चार आठ बी सी एम है, जो इन जलाशयों की कुल संग्रहण क्षमता का बत्तीस प्रतिशत है। पिछले वर्ष की इसी अवधि में इन जलाशयों की संग्रहण स्थिति उनतीस प्रतिशत थी। पिछले दस वर्षों का औसत संग्रहण इसी अवधि में इन जलाशयों की कुल संग्रहण क्षमता का इकतीस प्रतिशत था। इस तरह पिछले वर्ष की इसी अवधि की तुलना में चालू वर्ष में संग्रहण बेहतर है और यह पिछले दस वर्षों की इसी अवधि के दौरान रहे औसत संग्रहण से भी बेहतर है।
आइए देखते हैं दक्षिण क्षेत्र में जलाशयों की स्थिति क्या है। दक्षिण क्षेत्र में आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु आते हैं। इस क्षेत्र में इक्यावन दशमलव पाँच नौ बी सी एम की कुल संग्रहण क्षमता वाले इकतीस जलाशय हैं जो सी डब्ल्यू सी की निगरानी में हैं। इन जलाशयों में कुल उपलब्ध संग्रहण दस दशमलव तीस बी सी एम है, जो इन जलाशयों की कुल संग्रहण क्षमता का बीस प्रतिशत है। पिछले वर्ष की इसी अवधि में इन जलाशयों की संग्रहण स्थिति सत्रह प्रतिशत थी। पिछले दस वर्षों के औसत संग्रहण इसी अवधि में इन जलाशयों की कुल संग्रहण क्षमता का बीस प्रतिशत था और इस तरह चालू वर्ष में संग्रहण पिछले वर्ष की अवधि में हुए संग्रहण से बेहतर है और यह पिछले दस वर्षों की इसी अवधि के दौरान रहे औसत संग्रहण के बराबर है। पिछले वर्ष की इसी अवधि की तुलना में जिन राज्यों में जल संग्रहण बेहतर है उनमें हिमाचल, पंजाब, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक व तमिलनाडु शामिल हैं। पिछले वर्ष की इसी अवधि की तुलना में जिस राज्य में जल संग्रहण समान स्तर पर है उसमें ओडिशा शामिल है। पिछले वर्ष की इसी अवधि की तुलना में जिन राज्यों में जल संग्रहण कम है उनमें राजस्थान, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और केरल शामिल है। आइए देखते हैं विश्व में जल संकट की क्या स्थिति है। आठ सौ चवालीस मिलियन लोगों की स्वच्छ पानी तक कम पहुंच है। इनमें से एक सौ उनहत्तर मिलियन लोग अपनी बुनियादी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए सतही जल पर निर्भर हैं। दो बिलियन से अधिक लोग बेहतर स्वच्छता स्थिति के बिना जीवन यापन करते हैं। स्वच्छ पानी की कमी स्वास्थ्य के लिए एक संकट है, क्योंकि आंकड़े बताते हैं कि पानी से संबंधित बीमारियों से हर दो मिनट में एक बच्चे की मृत्यु होती है। हर साल कम से कम दस लाख लोग स्वच्छ पानी, साफ सफाई और शारीरिक स्वच्छता संबंधी कारणों से मारे जाते हैं। दो हज़ार सत्रह में पानी ने कम से कम पैंतालीस देशों में संघर्ष के कारणों में प्रमुख भूमिका निभाई, विशेष रूप से मध्य पूर्व और उत्तरी अफ्रीका में। यमन में कम से कम अट्ठाईस घटनाओं में से सबसे अधिक पानी से संबंधित संघर्ष हुए। ऐसी संभावनाएं व्यक्त की गई कि दो हज़ार चालीस तक तैंतीस देश, जिनमें से मध्य पूर्व के पंद्रह, अधिकांश उत्तरी और अफ्रीकी देश पाकिस्तान, तुर्क और अफगानिस्तान उच्च जल तनाव का सामना करेंगे। भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका, यूएसए और ऑस्ट्रेलिया सहित कई देश भी उच्च जल तनाव का सामना करेंगे। आइए देखते हैं इस संबंध में डे जीरो की घटनाएं क्या हैं। डे जीरो एक ऐसी स्थिति जब किसी क्षेत्र में नल सूखने लगते हैं। दक्षिण अफ्रीका की राजधानी केपटाउन में पिछले वर्ष जल का गंभीर संकट उत्पन्न हो गया था। इसके चलते यहाँ डे जीरो के तहत सौर नलों से पानी की आपूर्ति बंद कर दी गई थी। ब्राजील के साओ पाउलो शहर में दो हज़ार पंद्रह में डे जीरो की स्थिति बन गई। शहरों में कई व्यवसाय और उद्यमों को बंद करने के लिए दिन में बारह घंटे जल की आपूर्ति बंद कर दी गई थी। आइए देखते हैं भारत में जल संकट की स्थिति क्या है। पानी की कमी के साथ रहने वाले लोगों की सूची में भारत सबसे ऊपर है। भारत में एक अरब लोग पानी की कमी वाले क्षेत्रों में रहते हैं, जिनमें से 600 मिलियन लोग पानी के उच्च व चरम तनाव वाले क्षेत्रों में रहते हैं।
2016 में 302 जिलों में लगभग 330 मिलियन लोग सूखे से प्रभावित हैं। देश में 21 प्रतिशत से अधिक बीमारियाँ पानी से संबंधित हैं। 2015 में भारत के पाँच साल से कम उम्र के एक लाख बच्चों की मृत्यु डायरिया के कारण हुई। नीति आयोग की एक रिपोर्ट के अनुसार बेंगलुरु जल्द ही भूजल की समाप्ति वाले दुनिया के 11 शहरों में से एक होगा। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि 2020 तक डे ज़ीरो भारत के बेंगलुरु और 20 अन्य प्रमुख शहरों को नुकसान पहुंचाएगा, जिसमें अनुमानतः 100 मिलियन लोग प्रभावित होंगे। आइए देखते हैं भारत में जल संकट के क्या कारण हैं। हालाँकि भारत में हर साल लगभग 117 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होती है, लेकिन स्थान और समय पर समान वितरण एक समस्या है। भारत में मानसून के दौरान लगभग पंचानवे प्रतिशत वर्षा होती है। पर्वत श्रेणियों में 1100 सेंटीमीटर वर्षा होती है, लेकिन राजस्थान के कुछ हिस्सों में और भारत के कुछ अन्य हिस्सों में बहुत कम वर्षा होती है, जिससे ये क्षेत्र दुनिया के सबसे सूखा वाले क्षेत्रों में से हैं। जल संकट के कुछ अन्य कारणों में भूजल का अतिदोहन और संदूषण, झीलें, नदियाँ और झरनों का सूखना, सतही जल का प्रदूषण, जल प्रबंधन की दक्षता में कमी शामिल है। आइए देखते हैं पानी बचाने के लिए यूएन की पहलें। संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन, अंतर्राष्ट्रीय पेयजल आपूर्ति और स्वच्छता दशक, जल और पर्यावरण पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन और पृथ्वी शिखर सम्मेलन का फोकस महत्वपूर्ण संसाधन जल पर केंद्रित है। जीवन के लिए जल द्वारा विकासशील देशों में 1.3 बिलियन लोगों को सुरक्षित पीने के पानी तक पहुँच बनाने में मदद मिली तथा सहशताब्दी विकास लक्ष्यों को पूरा करने के लिए प्रयास के तहत स्वच्छता को गति प्रदान कर आगे बढ़ाया गया। सबसे हालिया पहल 2030 एजेंडा फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, जिसका उद्देश्य वर्ष 2030 तक सभी के लिए पानी की उपलब्धता और जल का स्थायी प्रबंधन सुनिश्चित करना है। आइए देखते हैं जल संरक्षण की क्या विधियाँ हो सकती हैं। जल का पुनः चक्र और पुनः उपयोग में लाना। पुनः चक्र और पुनः उपयोग अन्य दूसरे रास्ते हैं जिसके अलावा अलवणीय जल की उपलब्धता को सुधारा जा सकता है। कम गुणवत्ता के जल का उपयोग जैसे शोधित अवशिष्ट जल उद्योगों के लिए एक आकर्षक विकल्प है। इसी तरह नगरीय क्षेत्रों में स्नान व बर्तन धोने में प्रयुक्त जल को बागवानी के लिए उपयोग में लाया जा सकता है। दूसरा है जल संभार प्रबंधन। जल संभार प्रबंधन से तात्पर्य मुख्य रूप से धरातलीय और भौम जल संसाधनों के दक्ष प्रबंधन से है। इसके अंतर्गत बहते जल को रोकना, विभिन्न विधियों जैसे अंतःस्रवण तालाब, पुनर्भरण, कुओं आदि के द्वारा भौम जल का संचयन और पुनर्भरण शामिल है। केंद्र और राज्य सरकारों ने देश में बहुत जल संभार विकास और प्रबंधन कार्यक्रम जैसे हरियाली चलाए गए। एक अन्य विकल्प वर्षा जल संग्रहण हो सकता है। वर्षा जल संग्रहण विभिन्न उपयोगों के लिए वर्षा के जल को रोकने और एकत्र करने की विधि है। इसका उपयोग भूमिगत जल भृतों के पुनर्भरण के लिए किया जाता है। जल प्रबंधन और जल संरक्षण, अलवणीय जल की घटती हुई उपलब्धता और बढ़ती मांग से सतत पोषणीय विकास के लिए इस महत्वपूर्ण जीवनदायिनी संसाधन के संरक्षण और प्रबंधन की आवश्यकता बढ़ गई है। भारत को जल संरक्षण के लिए तुरंत कदम उठाने चाहिए और प्रभावशाली नीतियां और कानून बनाने के साथ ही जल संरक्षण हेतु प्रभावशाली उपाय अपनाने चाहिए। आइए देखते हैं मुख्य परीक्षा से संबंधित प्रश्न क्या है। देश में किसी न किसी हिस्से में प्रायः बाढ़ और सूखे की चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। यह जल आधारित आंकड़ों और प्रबंधन की लाचार व्यवस्था का दुष्परिणाम ज़्यादा है। इस संबंध में किए जा रहे प्रयासों की समीक्षा कीजिए। हमें उम्मीद है हमारा यह प्रयास आपकी विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं में मददगार साबित होगा। हम इस तरह के टॉपिक भविष्य में भी लाते रहेंगे। Nirman IAS YouTube channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।